Hello friends, welcome to Online Study Kingdom. दोस्तों, Ghatna Chakra Arthiki में हम लोग तीन लेक्चर कवर कर चुके हैं। तीन लेक्चर में आप देखेंगे महत्वपूर्ण आर्थिक घटनाक्रम, प्रमुख योजनाएँ और जो राष्ट्रीय अग्रिम अनुमान है इनकम का, राष्ट्रीय आय का, उसको कवर किया जा चुका है। तो शुरू से लेकर के हम लोग बिल्कुल सीरीज वाइज कवर कर रहे हैं। तो प्रीवियस लेक्चर में राष्ट्रीय आय की द्वितीय अग्रिम अनुमान को कवर किया गया और इसके बाद जो अगला टॉपिक है, अति महत्वपूर्ण टॉपिक है, सभी प्रतियोगी परीक्षाओं में यहाँ से संबंधित तथ्य आपको देखने को ज़रूर मिलेंगे। तो आइए कृषिगत उत्पादन भारत एवं विश्व में सबसे पहले भारत को कवर करते हैं, इसके बाद विश्व को। पीडीएफ के लिए आप टेलीग्राम ज्वाइन कर लीजिए, वहाँ पर आपको पीडीएफ भी मिल जाएगा। तो आइए तीन सबसे बड़े उत्पादक राज्यों में जो है यहाँ पर हम लोग कवर करेंगे। तो तीन नहीं यदि आप याद कर पा रहे हैं तो कम से कम एक को ज़रूर याद रखिएगा। पहले बात करते हैं खाद्यान्न का। तो चावल के उत्पादन में नंबर वन पर जो राज्य है वो पश्चिम बंगाल है, दूसरे पर उत्तर प्रदेश है। तो यदि आप उत्तर प्रदेश की एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हैं, यूपी पीसीएस हो गया, यूपी ट्रिपल एस सी, उत्तर प्रदेश के सभी एग्ज़ाम के लिए उत्तर प्रदेश का स्थान भी महत्वपूर्ण हो जाता है। तो याद रखिएगा, चावल के उत्पादन में नंबर वन पश्चिम बंगाल है, दूसरे पर जो है वो उत्तर प्रदेश है और तीसरे पर पंजाब है। तो अखिल भारत यानी पूरे भारत का ये उत्पादन दे रखा है, कितना मिलियन टन होता है, है ना। तो इसको आपको जान यहाँ याद रखना, आपको यहाँ पर राज्य वाइज याद रखिएगा कि चावल के उत्पादन में नंबर वन जो है वो पश्चिम बंगाल है, दूसरे पर उत्तर प्रदेश, तीसरे पर पंजाब है। गेहूं के उत्पादन में नंबर वन जो है उत्तर प्रदेश है, दूसरे पर मध्य प्रदेश है और तीसरे नंबर पर पंजाब है। तो गेहूं और चावल के उत्पादन में आपने देख लिया कि पंजाब जो है वो तीसरे नंबर पर है। वहीं पर उत्तर प्रदेश में आपने देखा चावल पे दूसरे नंबर पर है, पश्चिम बंगाल नंबर वन पर है और मध्य प्रदेश गेहूं में दूसरे नंबर पर है। मक्का, तो मक्का के उत्पादन नंबर वन राज्य कौन सा है? कर्नाटक राज्य है, दूसरे पर मध्य प्रदेश है और तीसरे पर महाराष्ट्र है। तो गेहूं और मक्का में आप देख रहे हैं दूसरे नंबर पर जो है एमपी है। तो आप कंफ्यूज हो जाएंगे, ज़्यादा नहीं, कम से कम पहले नंबर को याद जरूर रखिए, साथ ही साथ उत्तर प्रदेश के स्थान को याद रखिए। तो मक्का के उत्पादन में कर्नाटक नंबर वन है, दूसरे पर मध्य प्रदेश है और तीसरे पर महाराष्ट्र है। ज्वार, ज्वार के आगे आप यहाँ पर देख रहे हैं डॉलर बना है, ठीक है। तो इन सब का थोड़ा आप यहाँ पर इंगित देखिए, ले, बिल्कुल लेटेस्ट है। इसके अलावा जो भी होंगे वो आपके जो है अभी तक कोई डाटा नहीं है। तो यहाँ पर जो डॉलर बना है, डॉलर का इंगित किया जा रहा है कि 2018-19 के जो है ये चतुर्थ अग्रिम अनुमान के अनुसार है। ठीक है, तो यही लेटेस्ट है, इसके अलावा कोई लेटेस्ट डाटा नहीं है। तो इसलिए जो इंगित किया गया है एट द रेट और डॉलर, एट द रेट यहाँ पर देख सकते हैं चतुर्थ अंतिम अनुमान है, ये चतुर्थ अग्रिम अनुमान हो गया। तो ये है बस, खासकर ये इसको आपको ध्यान नहीं देना है, जो आपको यहाँ पर पढ़ना है कौन किसमें नंबर वन है, यही आपको यहाँ पर ध्यान देना है। तो ज्वार के मामले में देखेंगे तो सबसे ज़्यादा उत्पादन करने वाला जो राज्य है वह कर्नाटक राज्य है। तो ज्वार और मक्का में आप देख रहे हैं कर्नाटक ही नंबर वन है। ज्वार में महाराष्ट्र दूसरे पर, तमिलनाडु तीसरे नंबर पर है। तो एक को याद कर पा रहे हैं तो अच्छी बात है, दो तीन याद रख लीजिए, खासकर पीसीएस के लिए कभी-कभी टफ बनाने में जो है डाल देते हैं दो तीन नंबर, तो ज़्यादा नहीं, एक तो ज़रूर याद रखिए। इसके बाद बाजरा, तो कर्नाटक देखा आपने, ज्वार में भी नंबर वन, मक्का में भी नंबर वन। बाजरा, बाजरे में जो है वो राजस्थान नंबर वन है। तो बाजरा उत्पादन में राजस्थान नंबर वन है, दूसरे पर जो है उत्तर प्रदेश है, दूसरे नंबर पर उत्तर प्रदेश है। और किसमें दूसरे पर नंबर पर था? तो दूसरे नंबर पर चावल में था उत्तर प्रदेश। गेहूं में कौन में था? गेहूं में तो नंबर वन रहा उत्तर प्रदेश। तो चावल में और बाजरा में दूसरे नंबर पर उत्तर प्रदेश है और बाजरा में पहले स्थान पर राजस्थान है। कुल मोटे अनाज में यदि पूछा जाता है तो कुल मोटे अनाज में राजस्थान नंबर वन है, कर्नाटक दूसरे पर है, महाराष्ट्र तीसरे नंबर पर है। इसके बाद चना, तो चना में नंबर वन कौन सा है? तो चना के उत्पादन में मध्य प्रदेश नंबर वन है, दूसरे पर महाराष्ट्र है और तीसरे पर राजस्थान है। इसके बाद आप तूर देखेंगे, तूर अरहर, तो इसमें महाराष्ट्र नंबर वन है, दूसरे पर कर्नाटक है और तीसरे पर तेलंगाना है। कुल दालों के मामले में देखेंगे तो कुल दालों के उत्पादन में सबसे ज़्यादा जो है वो मध्य प्रदेश है, इसके बाद दूसरे पर राजस्थान, तीसरे पर महाराष्ट्र है। कुल दालों में, कुल खाद्यान्न के उत्पादन में ध्यान दीजिएगा, उत्तर प्रदेश नंबर वन है। कुल खाद्यान्न उत्पादन में कौन सा राज्य नंबर वन है? उत्तर प्रदेश है। इसके बाद मध्य प्रदेश है, फिर पंजाब का नंबर आता है। तो खाद्यान्न के बाद अब आ गया आपका तिलहनी फसलों में। तो तिलहनों में देखेंगे तो मूंगफली में नंबर वन कौन सा है? मूंगफली के उत्पादन में नंबर वन गुजरात राज्य है, दूसरे पर राजस्थान है, तीसरे पर तमिलनाडु है। रेपसीड और सरसों के मामले में राजस्थान नंबर वन है, दूसरे पर मध्य प्रदेश, तीसरे पर हरियाणा है। सोयाबीन के उत्पादन में नंबर वन महाराष्ट्र है, दूसरे पर मध्य प्रदेश, तीसरे पर राजस्थान है। सूरजमुखी के मामले में कर्नाटक उत्पादन में नंबर वन है, हरियाणा दूसरे पर है और उड़ीसा तीसरे नंबर पर है। तो कुल तिलहन में नंबर वन कौन सा है? राजस्थान है, दूसरे पर महाराष्ट्र, तीसरे पर मध्य प्रदेश है।
अन्य नकदी फसलों में गन्ना, तो गन्ना के उत्पादन में अपना प्यारा उत्तर प्रदेश नंबर वन है। गन्ना में, गेहूं में नंबर वन है, कुल खाद्यान्न में नंबर वन है, ठीक है। महाराष्ट्र हो गया दूसरे पर, कर्नाटक तीसरे पर। कपास, तो कपास के मामले में नंबर वन महाराष्ट्र है, दूसरे पर गुजरात है और तीसरे पर तेलंगाना है। तो दोस्तों इनमें से आप ज़्यादा नहीं तो कम से कम एक नंबर को याद रखिए और उत्तर प्रदेश की रैंक को याद रखिए। पीडीएफ के लिए टेलीग्राम ज्वाइन कर लीजिए, वहाँ पर आपको मिल जाएगा। जूट और मेस्ता, तो जूट और मेस्ता के मामले में नंबर वन जो है यह पश्चिम बंगाल है, दूसरे पर बिहार है और तीसरे पर असम है। आलू, तो आलू के मामले में उत्पादन में नंबर वन कौन सा है? अपना प्यारा उत्तर प्रदेश है, फिर पश्चिम बंगाल, फिर बिहार का नंबर आ जाता है। प्याज के मामले में कौन सा नंबर वन है? तो प्याज के मामले में उत्पादन में नंबर वन महाराष्ट्र है, दूसरे पर मध्य प्रदेश, तीसरे पर कर्नाटक है। नारियल में नंबर वन कौन सा है उत्पादन में? तो केरल जो है नंबर वन है, दूसरे पर तमिल, तीसरे पर कर्नाटक है। काजू, तो काजू का सबसे ज़्यादा उत्पादन कहाँ है दोस्त? महाराष्ट्र है। महाराष्ट्र में काजू नंबर वन है, फिर आंध्र प्रदेश, फिर उड़ीसा है। अगला तथ्य है कुल फल, तो कुल फल के उत्पादन में आंध्र प्रदेश नंबर वन है। फल के उत्पादन में आंध्र प्रदेश नंबर वन है, दूसरे पर महाराष्ट्र है और कुल फल उत्पादन के मामले में जो उत्तर प्रदेश का स्थान है वह तीसरा स्थान है। कुल सब्जियां हजार टन में, तो कुल सब्जियां अगर देखेंगे तो कुल सब्जियों के उत्पादन में पश्चिम बंगाल नंबर वन है, दूसरे पर जो है वो उत्तर प्रदेश है, ठीक है, तीसरे पर मध्य प्रदेश है। मसाला सबसे ज़्यादा उत्पादन करने वाला कौन सा राज्य है? तो मसाले के उत्पादन में नंबर वन मध्य प्रदेश है, दूसरे पर राजस्थान, तीसरे पर गुजरात है। सुपारी, तो सुपारी, तो सुपारी में नंबर वन कौन सा है दोस्त? कर्नाटक है, ठीक है, दूसरे पर केरल है और तीसरे पर असम है। कोकोवा, तो कोकोवा के मामले में नंबर वन कौन सा है? आंध्र प्रदेश है, दूसरे पर केरल है और तीसरे पर कर्नाटक है। अगला जो तथ्य है आपका वो है प्रमुख फसलों का उत्पादन, सकल क्षेत्र एवं उत्पादकता। तो खासकर जो आपसे पूछा जाने वाला तथ्य रहा यही रहा है कि किसके उत्पादन में कौन सा राज्य नंबर वन है, ठीक है। तो पीसीएस के लिए कभी-कभी वो उत्पादकता भी पूछ लेते हैं। तो जो महत्वपूर्ण है यहाँ पर आप देख लीजिएगा। खाद्यान्न, तो खाद्यान्न के मामले में आप देखेंगे तो जो रिपोर्ट है चतुर्थ अग्रिम अनुमान की, सकल क्षेत्र कितना है तो एक सौ उनतीस दशमलव तीन है। इसके बाद दो हज़ार तीन सौ छियासी किलोग्राम प्रति हेक्टेयर है खाद्यान्न का उत्पादन। इसके बाद अब अनाज में आप देख लो, जिसमें कि चावल गेहूं समेत जो है वह जो है उत्पादकता जो किलोग्राम हेक्टेयर है वह दो हज़ार आठ सौ पंद्रह किलोग्राम प्रति हेक्टेयर जो उत्पादकता है अनाजों की। दालों को आप देख लो, दालों का जो है आठ सौ बानबे है। चावल के मामले में सत्ताईस सौ तेरह है और गेहूं के मामले में जो है वह छत्तीस दशमलव चौ यानी छत्तीस माफ़ कीजिएगा, चौंतीस सौ चौंसठ है किलोग्राम प्रति हेक्टेयर। ज्वार में आप देखेंगे तो ग्यारह सौ अट्ठाईस किलोग्राम प्रति हेक्टेयर उत्पादकता है। ज्वार के बाद आप मक्का को देख लो, मक्का में इकतीस सौ पंचानबे है। बाजरे का जो है वो चौदह सौ छत्तीस किलोग्राम प्रति हेक्टेयर है। चना का जो है बारह सौ सत्रह किलोग्राम प्रति हेक्टेयर है। इसके बाद तूर का यदि आप देखेंगे तो आठ सौ बानवे किलोग्राम प्रति हेक्टेयर है। कुल तिलहन का याद जरूर रखिए बारह सौ चौवन किलोग्राम प्रति हेक्टेयर है। मूंगफली के यदि आप देखेंगे तो सोलह सौ छिहत्तर किलोग्राम प्रति हेक्टेयर। रीप टी सीड और सरसों के मामले पंद्रह सौ ग्यारह है। गन्ना का देखेंगे तो ये बयालीस माफ़ कीजिए बयासी टन प्रति हेक्टेयर है। इसके बाद कपास का यदि देखेंगे तो चार सौ बासठ किलोग्राम प्रति हेक्टेयर है। और जूट मेस्ता का पच्चीस सौ पंचानबे है। तो इसके बाद आप बागानी फसलों का देखेंगे तो चाय के मामले में 2016 किलोग्राम प्रति हेक्टेयर है। रबर में आठ सौ उनतीस है। कॉफ़ी में चार सात सौ नब्बे किलोग्राम प्रति हेक्टेयर है। तो जो है इनको महत्वपूर्ण, इनको देख लीजिएगा। बाकी खासकर जो आपको याद रखना है, नंबर वन किसमें है, नंबर टू किसमें है, उत्तर प्रदेश की रैंक क्या है, ठीक है। तो खासकर जो है पहला आपका ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहा, उसके बाद दूसरे नंबर पर जो इम्पोर्टेंस देना है आपको वो फसल क्षेत्र के मामले में देना है, ठीक है। तो पहले आपने उत्पादन को देखना है, उसके बाद क्षेत्रफल के हिसाब से भी आपको कवर करना है, ठीक है। किलोग्राम वाले को यानी दूसरे जो तथ्य है आपका इतना इम्पोर्टेंट नहीं है, इसमें कुछ देख लेना, खरीफ रबी है ना, खाद्यान्न खासकर तिलहन हो गया, जूट मेस्ता, बागानी फसलें, गेहूं चावल, इनको ज़रूर देख लेना दालों का। बाकी इसमें जो है आपको जो देखना है खासकर जैसे कि उत्पादन रहा है तो उत्पादन के मामले में आपने देखा, क्षेत्रफल के हिसाब से आपको यहाँ पर देखना है। तो खाद्यान्न उत्पादन में नंबर वन उत्तर प्रदेश आपने देखा, उत्पादन में नंबर वन रहा है और क्षेत्रफल के हिसाब से भी क्या है, उत्तर प्रदेश नंबर वन है।
क्षेत्रफल के हिसाब से नंबर एक ही याद रखो, बहुत है, बाकी आप पीडीएफ मिल ही जाएगा, वहाँ से आप याद कर पा रहे हो तो पूरा रट, कोई दिक्कत नहीं है। दूसरे पर यहाँ पर आप देखा खाद्यान्न उत्पादन में दूसरे नंबर पर उत्पादन के मामले में एमपी रहा है, लेकिन क्षेत्रफल के हिसाब से देखेंगे तो राजस्थान दूसरे पर, उसके बाद तीसरे पर मध्य प्रदेश, इस तरह आपको देखना है। तो नंबर यान याद रखो दोस्त, इतना ही करे पर्याप्त है। तो क्षेत्रफल के हिसाब से नंबर वन उत्पादन, उत्पादन में जैसे कि उत्तर प्रदेश रहा तो क्षेत्रफल में भी खाद्यान्न के उत्पादन में उत्तर प्रदेश ही है। गेहूं के मामले में उत्तर प्रदेश नंबर वन रहा है उत्पादन में भी, और यहाँ पर भी क्षेत्रफल में नंबर वन है। चावल में आप देखेंगे तो उत्पादन के मामले में आपने देखा क्या रहा है, पश्चिम बंगाल, वेस्ट बंगाल रहा है, लेकिन यहाँ पर उत्तर प्रदेश जो है क्षेत्रफल में देखेंगे यह नंबर वन हो जाता है। ज्वार के मामले में क्षेत्रफल में क्या है, महाराष्ट्र नंबर वन है। वहीं पर उत्पादन के मामले में आपने देखा तो उत्पादन में जो है नंबर वन कौन सा रहा है, तो कर्नाटक रहा है, कर्नाटक। बाजरा, बाजरा में क्षेत्रफल के हिसाब से आप राजस्थान नंबर वन है और दूसरे पर उत्तर प्रदेश है बाजरा में। तो यहाँ दोनों के दोनों तथ्य बिल्कुल सही हैं भाई। बाजरा उत्पादन के मामले में भी राजस्थान नंबर वन ही रहा और क्षेत्रफल में नंबर वन है। दूसरे पर आप देख रहे हैं उत्तर प्रदेश क्षेत्रफल के एरिया के हिसाब से आप देखेंगे तो उत्तर प्रदेश भी नंबर दूसरे पर है और उत्पादन में भी बाजरा के दूसरे नंबर पर ही था। ठीक है, थोड़ा इसको जूम कर लेते हैं, चलो ठीक है। तो उत्पादन और क्षेत्रफल वाला आपको ध्यान देना है खासकर। इसके बाद मक्का का आता है, तो मक्का आप देखेंगे क्षेत्रफल के हिसाब से कर्नाटक नंबर वन है और उत्पादन में भी क्या है, कर्नाटक ही नंबर वन था। तो उत्पादन और क्षेत्रफल, तो आप पेन और पेज में इसको अब नोट बना के लिख लीजिए, एग्जाम के टाइम पर रिवाइज करके चले जाइएगा। अब पीडीएफ से पूरा पढ़ेंगे तो कंफ्यूज आ जाएंगे आप। ठीक है, मध्य प्रदेश भी मक्का के उत्पादन में दूसरे नंबर पर था। इसी तरह ये क्षेत्रफल के हिसाब से देखेंगे तो छः उतने ही क्षेत्रफल में मध्य प्रदेश में भी जो है दूसरे नंबर पर है। कुल दालों, तो कुल दालों क्षेत्रफल के हिसाब से कर्नाटक नंबर वन है। इसकी उसमें हाँ, कुल दालों में जो है राजस्थान नंबर वन है। ठीक है, कुल दालों में राजस्थान जो है एरिया के हिसाब से नंबर वन है। चना के देखेंगे तो चना में आप देखेंगे क्षेत्रफल से राजस्थान नंबर वन, जबकि उत्पादन में यदि पूछ लिया जाता तो मध्य प्रदेश रहा है। ठीक है, चना के उत्पादन में नंबर वन जो है वो मध्य प्रदेश रहा, लेकिन क्षेत्रफल के हिसाब से देखेंगे तो क्षेत्रफल सबसे ज़्यादा जो बुआई क्षेत्रफल है वो आप देखेंगे राजस्थान है, लेकिन उत्पादन में मध्य प्रदेश। इसके बाद तूर अरहर, तो तूर अरहर में आपने देखा उत्पादन के मामले में तो महाराष्ट्र नंबर वन रहा है उत्पादन में, लेकिन यहाँ एरिया में आप देखें तो कर्नाटक नंबर वन हो गया है। ठीक है, इसके बाद सूरजमुखी, तो सूरजमुखी पैदावार के मामले में, जो उत्पादन के मामले में नंबर वन कर्नाटक ही था और क्षेत्रफल में भी कर्नाटक ही नंबर वन है। सोयाबीन, सोयाबीन के उत्पादन में महाराष्ट्र नंबर वन था, ठीक है, महाराष्ट्र नंबर वन रहा है, तो यहाँ पर क्षेत्रफल में दूसरा हो गया। तो सोयाबीन उत्पादन यदि पूछा जाता है तो महाराष्ट्र लगाओगे, क्षेत्रफल के हिसाब से पूछोगे तो यहाँ पर मध्य प्रदेश लगाना होगा। रेपसीड एवं सरसों, तो रेपसीड एवं सरसों के मामले में उत्पादन के मामले में राजस्थान नंबर वन था ही और यहाँ पर क्षेत्रफल में भी नंबर वन ही है। रेपसीड एवं सरसों के मामले में जो उत्तर प्रदेश की पैदावार के नंबर में टॉप थ्री में नहीं था, लेकिन यहाँ टॉप थ्री में दूसरे नंबर पर अपना पोजीशन बना लिया है क्षेत्रफल में। इसके बाद है काजू। तो काजू उत्पादन के मामले में आपने देखा था कि काजू जो है महाराष्ट्र वाले ज़्यादा खा रहे थे। भाई काजू क्या है, उत्पादन था, उत्पादन ज़्यादा करते थे क्योंकि महाराष्ट्र जानते हो काजू जो है महंगी चीज़ें हैं, महाराष्ट्र मुंबई ही है, नगरी है अमीरों की वहाँ पर, तो काजू वही लोग खाएंगे। तो यहाँ पर देखिएगा आप, काजू जो है नंबर वन महाराष्ट्र रहा उत्पादन के मामले में, लेकिन एरिया के हिसाब से देखेंगे दोस्त तो यहाँ पर ये उड़ीसा पहला पोजीशन कर लेता है एरिया में, एरिया में पिछड़ जाता है तीसरे नंबर पर महाराष्ट्र, लेकिन उत्पादन में नंबर वन है काजू में। इसके बाद बात आती है नारियल। तो नारियल में आपने देखा था कि उत्पादन के मामले में भी क्या है, केरल रहा, उसके बाद तमिलनाडु रहा, फिर कर्नाटक रहा है। केरल में भाई केरल जो नारियल रहा, नारियल के उत्पादन नंबर वन आपने देखा केरल नंबर वन रहा, फिर दूसरे पर तमिलनाडु था, तीसरे पर कर्नाटक था। लेकिन यहाँ पर आप देख रहे हैं एरिया में भी क्या है, नंबर वन ही है, लेकिन थोड़ा यहाँ चेंज हो गया रैंक, ठीक है, कर्नाटक दूसरे तीसरे हो गया। तो नंबर वन याद रखो, नारियल उत्पादन में नंबर वन केरल, क्षेत्रफल में भी केरल नंबर वन दर्ज। प्याज का यदि आप देखेंगे तो प्याज क्षेत्रफल के मामले में महाराष्ट्र नंबर वन है और उत्पादन में भी महाराष्ट्र ही नंबर वन था। इसके बाद है आलू। तो आलू में क्षेत्रफल के हिसाब से उत्तर प्रदेश नंबर वन है और उत्पादन में भी क्या है, उत्पादन में भी जो है नंबर वन ही था उत्तर प्रदेश, ठीक है। दूसरे पर पश्चिम बंगाल था, तीसरे पर बिहार है। तो तीनों के तीनों बिल्कुल सही हैं, जैसे उत्पादन में था वैसे क्षेत्रफल में भी है, ठीक है। तो याद रखिए, पहला जरूर याद रखो, बाकी भूल जाओ कोई दिक्कत नहीं। अगला है आपका खैनी का, ठीक है, तंबाकू है आपका। तो गुजरात क्या है आपका क्षेत्रफल में नंबर वन है दोस्त, फिर आंध्रा है, फिर तीसरा कर्नाटका है। तो आंध्र गुजरात जो है वो क्षेत्रफल में नंबर वन है। अगला है गन्ना। तो गन्ना के उत्पादन में नंबर वन कौन सा रहा है, उत्तर प्रदेश ही नंबर वन रहा है। तो एरिया में भी क्या है, नंबर वन ही है। तो नकदी फसलों में आपने देखा कि गन्ना के उत्पादन में नंबर वन जो रहा है वो महारा उत्तर प्रदेश रहा है, दूसरे महाराष्ट्र, तीसरे पर कर्नाटक उत्पादन में, और एरिया में भी सेम ही है, ठीक है।
अगला है आपका जूट मेस्ता। तो जूट एवं मेस्ता में पश्चिम बंगाल जो है वो क्षेत्रफल के हिसाब से नंबर वन है, जबकि उत्पादन के मामले में आपने देखा कि पश्चिम बंगाल ही नंबर वन था। तो उत्पादन में क्या था कि पश्चिम बंगाल नंबर वन रहा, दूसरे पर बिहार था, तीसरे पर असम था। यहाँ पर थोड़ा दूसरे तीसरे में परिवर्तन हो गया, बाकी पश्चिम बंगाल एरिया में भी क्या है, नंबर वन। तो उत्पादन में नंबर वन, एरिया में भी नंबर वन। दूसरे पर जो है वो उत्पादन में आपने बिहार को देखा था, तीसरे पर असम था, यहाँ पर थोड़ा उलट गया। आगे देखो कपास है, तो कपास के मामले में महाराष्ट्र एरिया वाइज में नंबर वन है और उत्पादन के मामले में भी, ठीक है, दो तीन को गोली मार दो कंफ्यूज हो जाओगे, याद रखो पहला। तो कपास के उत्पादन में महाराष्ट्र नंबर वन है और दूसरे पर जो है गुजरात, तीसरे पर तेलंगाना। तो एरिया हो गया। इसके बाद उत्पादन के अगर पूछा जाता तो उत्पादन में क्या है, महाराष्ट्र ही नंबर वन है। मोटे अनाज, मोटे अनाज में राजस्थान नंबर वन है दोस्त, ठीक है, जबकि उत्पादन में भी नंबर वन रहा और एरिया में भी क्या है, क्षेत्रफल में नंबर वन ही है। बढ़ते हैं आगे। अगला जो तथ्य है आपका वो है भारत और विश्व फसल उत्पादकता। तो फसल उत्पादकता है किलोग्राम प्रति हेक्टेयर में। तो धान की जो फसल उत्पादकता है सबसे अधिक जो यदि है तो वह पंजाब की है और पूरे विश्व में इस फसल उत्पादकता किलोग्राम प्रति हेक्टेयर में चाइना नंबर वन है। गेहूं में जो है पंजाब नंबर वन है, धान में भी था पंजाब और कपास में भी पंजाब नंबर वन है किलोग्राम प्रति हेक्टेयर उत्पादकता के मामले में, ठीक है। तो धान में जो है चाइना नंबर वन है और गेहूं में फ्रांस है, मक्का में संयुक्त राज्य अमेरिका है और कपास में पंजाब है, मक्का में तमिलनाडु भारत में है और विश्व में संयुक्त राज्य अमेरिका है। कपास में जो है वो पंजाब नंबर वन है, विश्व का डाटा नहीं दिया यहाँ। उत्पादकता के मामले में उत्पादन वाले में कवर करेंगे कपास सबसे ज़्यादा उत्पादन। वैसे कपास में आप एंशिएंट हिस्ट्री में भी पढ़ते हो कि अपने यहाँ से ही जो है वो मेनली इसकी खोज हुई है कपास की। उत्पादन में भी अपना प्यारा भारत ही है। आगे पढ़ोगे। अगला है उर्वरक संबंधी आंकड़े दे रखे हैं। तो उर्वरक खपत किलोग्राम प्रति हेक्टेयर के मामले में बिहार नंबर वन है। कौन है दोस्त? बिहार नंबर वन है, इतना याद रखो काफ़ी है, ज़्यादा नहीं। आगे उर्वरक खपत हजार टन, तो किलोग्राम प्रति हेक्टेयर यदि पूछा जाता है तो बिहार है। हजार टन के मामले में अपना प्यारा उत्तर प्रदेश है, ठीक है। तो हजार टन आबादी के मामले में समझो, इसे थोड़ा याद रखने का कि हजार टन है ना, तो यहाँ पर किलोग्राम प्रति हेक्टेयर की बात की जा रही है, हजार टन तो थोड़ा ज़्यादा आता है, ऐसे थोड़ा लगाना गया। यूपी यूपी जो है आज उसमें आबादी में नंबर वन है, तो इसी तरह हजार टन में जो है वो उत्तर प्रदेश और किलोग्राम में बिहार। आगे बढ़ो। आगे अगला है आपका कृषि उत्पादन। आपने विश्व को कवर किया, आप बात करते हैं यानी भारत को कवर किया, अब ये है विश्व का डाटा।
चलो, और ये जो आंकड़ा दे रखा है वो संयुक्त राष्ट्र खाद्य एवं कृषि संगठन के अद्यतन आंकड़ों यानी करंट जो आंकड़े हैं उन्हीं के अनुसार है, लेटेस्ट है, इसके अलावा कोई डाटा भी नहीं आया है। चावल, चावल के मामले में नंबर वन पर कौन सा कंट्री है दोस्त? तो चावल, ठीक है, तो ये उत्पादन हम लोग देख रहे हैं, तो चावल के उत्पादन में नंबर वन जो है वो चाइना है और दूसरे पर प्यारा भारत है, तीसरे पर ब्राज़ील, फिर इंडोनेशिया, फिर वियतनाम है। तो कम से कम आप एक ज़रूर याद रखो और भारत का स्थान याद रखो, बाकी और याद रख पा रहे हो तो अच्छी बात है। गेहूं, तो चावल में नंबर वन चाइना, गेहूं में भी नंबर वन चाइना है, दोनों के दोनों जो हैं वो बिल्कुल बराबर हैं। चाइना नंबर वन है चावल, गेहूं में दूसरा भारत लग जाता है पीछे, उसके बाद गेहूं भी जो है भारत ही पीछे लगा हुआ है चाइना के, ठीक है। बाकी रसिया ये आप पीडीएफ से कवर कर लीजिएगा। अगला है आपका मक्का। मक्का के उत्पादन में संयुक्त राज्य अमेरिका नंबर वन पर है। तो मक्का के उत्पादन में संयुक्त राज्य अमेरिका नंबर वन है, दूसरे पर चाइना, फिर ब्राज़ील है, फिर अर्जेंटीना है, फिर यूक्रेन है। तो टॉप फाइव में भारत है नहीं मक्का में, ठीक है। जौ, तो जौ में जो है रसिया नंबर वन पर है और ज्वार के मामले में जैसे मक्का में यहाँ नंबर वन और संयुक्त राज्य अमेरिका भी यहाँ पर नंबर वन है ज्वार, ठीक है। और यहाँ पर टॉप फाइव में भारत शामिल है। भारत की जो रैंकिंग है ज्वार, ठीक है, तो ज्वार में है चार, ठीक है, ज्वार चार, थोड़ा रिदम बन रहा बना लेना, ज्वार चार, ज्वार चार, तो भारत का स्थान है चार नंबर। इसके बाद आप देखोगे दलहन, तो दलहन के उत्पादन में अपना प्यारा भारत नंबर वन है, दूसरे पर स्पेन, पोलैंड, फिर मोजाम्बिक, बांग्लादेश लगा हुआ है। मूंगफली, तो छिलका युक्त मूंगफली की बात की जा रही है, ठीक है, तो चाइना नंबर वन है, दूसरे पर अपना प्यारा भारत लगा हुआ है। जैसे कि गेहूं और धान के मामले में आपने देखा था, चाइना भारत नंबर वन और दूसरे पर बने हुए हैं। इसी तरह मूंगफली में भी बने हुए हैं। रेप सीड, तो रेप सीड के मामले में कनाडा नंबर वन है, भारत का जो स्थान है वह तीसरा स्थान है, दूसरे में चाइना लगा हुआ है। इसके बाद है सोयाबीन, तो सोयाबीन उत्पादन के मामले में ब्राज़ील नंबर वन है, तीसरे दूसरे पर संयुक्त राज्य अमेरिका है और पाँचवें नंबर पर भारत का स्थान है सोयाबीन उत्पादन में। सूरजमुखी, तो सूरजमुखी बीज वाली यहाँ पर देखेंगे रसिया नंबर वन है, दूसरे पर यूक्रेन, अर्जेंटीना, फिर चाइना, फिर रोमानिया है। गन्ना उत्पादन में ब्राज़ील नंबर वन है, ठीक है, और ध्यान रखना प्यारा प्यारा भारत भी पीछे लगा हुआ गन्ना के उत्पादन में, दूसरे नंबर पर है, पहले पर ब्राज़ील, दूसरे पर भारत है।
इसके बाद है कपास बीज वाला। तो बीज युक्त जो कपास है इसमें भारत जो है नंबर वन है, ठीक है। तो कपास में नंबर वन अपना प्यारा भारत है और भारत में ही खोज इसकी कपास की हुई थी, यहीं से जो है शुरू हुआ था। एंशिएंट हिस्ट्री में आप पढ़ते भी हो। तो भारत के पीछे लगा हुआ है कपास चाइना, चाइना जो है बिल्कुल पीछे लगा है। इसके बाद संयुक्त राज्य अमेरिका है, फिर ब्राज़ील है, पाकिस्तान भी है। जूट के मामले में भारत नंबर वन है, तो जूट और कपास क्या है, नंबर वन हो गया अपना प्यारा भारत, फिर बांग्लादेश, चाइना, फिर उज्बेकिस्तान। इसके बाद है आलू, तो आलू में क्या है, चाइना नंबर वन, फिर भारत। तो आलू है, गेहूं है, धान है। चलो अगला देखो आप प्याज। प्याज तो प्याज में जानते हो, प्याज में जो है भारत नंबर वन है, आलू में भी नंबर वन है, प्याज में भी नंबर वन है, गेहूं में भी दूसरे स्थान पर रहा है, चावल में भी। चलो आलू और प्याज नंबर वन, आलू में जो है दूसरे नंबर पर है, प्याज में दूसरे नंबर वन हो गया है भारत। तो ठीक है, तो यहाँ पर थोड़ा कंपटीशन हो गया आलू प्याज में भारत और चाइना में, देख सकते हैं आप। इसके बाद याद रखना है टमाटर। टमाटर जो है चाइना नंबर वन है, भारत का स्थान भी दूसरा लगा हुआ है। तो आलू टमाटर में आप देख रहे हैं बिल्कुल सेम है रैंक। प्याज में थोड़ा अपना भारत जो है आगे हो जाता है, चाइना को पछाड़ देते हैं प्याज में। इसके बाद है सेब, तो सेब के मामले में चाइना नंबर वन है दोस्त, तो भारत का जो स्थान है वो पांचवा स्थान है। केला में नंबर वन अपना प्यारा भारत है, चाइना भी पीछे लगा हुआ है। इसके बाद है नारियल। नारियल में आप देखेंगे तो इंडोनेशिया नंबर वन हो जाता है, ठीक है, नारियल में इंडोनेशिया नंबर वन। और भारत में सबसे ज़्यादा नारियल कहाँ, तमिल साइड में यानी केरल में। इसके बाद आप देखोगे अंगूर, ठीक है, तो अंगूर के मामले में चाइना नंबर वन हो गया। और सेब में भी तो नंबर वन ही था चाइना, तो चाइना अंगूर और सेब में नंबर वन है। भारत का रैंक देखोगे तो ये टॉप टेन है, यानी सातवीं रैंक है अंगूर के मामले में। संतरा, तो संतरा जो है ब्राज़ील है, जो कि गन्ना सबसे ज़्यादा ब्राज़ील का है और ये संतरा भी नंबर वन है। भारत जो है दूसरे नंबर पर लगा हुआ है, गन्ने में भी दूसरा ही था भारत का। चाइना यहाँ तीसरे पर है, गन्ने में भी तीसरा था, तो गन्ना और संतरा का सेम रैंक है। इसके बाद आप देखोगे चुकंदर। चुकंदर, तो चुकंदर में रसिया नंबर वन है, दूसरे पर संयुक्त राज्य अमेरिका, तीसरे पर जर्मनी है। मसाले में आप देखेंगे तो इस मसाले में अपना प्यारा भारत नंबर वन है, दूसरे पर इथियोपिया, फिर बांग्लादेश है। चाय के मामले में चाइना नंबर वन है। चाइना यानी चाय को जानते हो, वहीं से जैसे अपने प्यारे भारत से कपास है तो चाय भी चीनियों का ही है, तो चाय हो गया। इसके बाद भारत जो है दूसरे नंबर पर लगा हुआ है, तीसरे पर केन्या, फिर अर्जेंटीना है।
कॉफ़ी, कॉफ़ी के मामले में आप देखोगे, देखो जहाँ वहाँ भारत है ना, थोड़ा आगे पीछे उसकी देख लो, उसके बाद पहले को नंबर वन जरूर याद रखो। कॉफ़ी है तो कॉफ़ी हरी वाले में आप देखेंगे ग्रीन, तो यहाँ पर क्या है, ब्राज़ील नंबर वन है, दूसरे पर वियतनाम है, इसके बाद कोलंबिया, इंडोनेशिया, इथियोपिया। तो कॉफ़ी में कोई टॉप फाइव में अपना प्यारा भारत है या नहीं। इसके बाद आप देखोगे यहाँ पर तंबाकू, तो तंबाकू जो है मामले में चाइना नंबर वन है, भारत भी लगा हुआ है तंबाकू में दूसरे नंबर पर। फिर तीसरे पे नंबर है ब्राज़ील, भारत से पीछे। कोकोआ बीन्स में आप देखेंगे तो कोटे डी आइवरे नंबर वन है, फिर घाना, इंडोनेशिया, नाइजीरिया, इक्वाडोर। तो कोटे डी आइवरे, कोकोवा, ठीक है, तो को से कोकोवा है, को से कोटे है, इसे थोड़ा याद रखना। आगे बढ़ो, रबर, तो रबर में थाईलैंड जानते ही हो, इसके बाद थाईलैंड ही नंबर वन बना हुआ है, इंडोनेशिया है, वियतनाम है। रबर के मामले में ना, रबर, रबर के मामले में भारत जो है वो चौथे नंबर पर है, ठीक है। तो रबर चार, इस तरह जैसे कि आपने ज्वार में देखा था चौथे नंबर पर था, ज्वार चार है ना भारत, तो रबर चार यहाँ पर देखिएगा। इसके बाद है आपका कुल दूध, कुल दूध के मामले में भारत जो है वो नंबर वन है, संयुक्त राज्य अमेरिका दूसरे पर है, पाकिस्तान भी तीसरे पर लगा हुआ है और चाइना चौथे पर है, ब्राज़ील पांचवें पर है, ठीक है। तो दूध के मामले में हम लोग क्या हैं, आगे हैं, ठीक है। इसमें भी गाय और भैंस का देखा जाता है, तो ज़्यादा मत पढ़ो, कंफ्यूज हो जाओगे। यहाँ पर आप देखो बस कुल दूध के मामले में भारत नंबर वन है, दूसरे पर संयुक्त राज्य अमेरिका, तीसरे पर पाकिस्तान है। अगला जो तथ्य है वैश्विक कृषि के संदर्भ में भारत की जो स्थिति है यहाँ पर बताया गया है। क्षेत्रफल, क्षेत्रफल मिलियन हेक्टेयर यहाँ पर आप देख सकते हैं। कुल क्षेत्रफल में आप देखेंगे तो भारत की जो हिस्सेदारी है विश्व में वह सातवें नंबर पर आती है, पहले नंबर पर रसिया है। इसके बाद भूक्षेत्र, भूक्षेत्र में भी सातवें नंबर पर है, रसिया नंबर वन बना हुआ है। कृषि योग्य भूमि जो है मामले में, कृषि योग्य भूमि के मामले में अमेरिका नंबर वन हो जाता है, दूसरे पर अपना प्यारा भारत है। इसके बाद यहाँ पर आप देखें जनसंख्या में आप देख सकते हैं कुल जो यहाँ पर जनसंख्या के मामले में चाइना जो है नंबर वन हो जाता है और भारत जो है दूसरे नंबर पर है। ग्रामीण में जो है अपना जो जनसंख्या है ग्रामीण में वह चाइना जो है नहीं है, नंबर वन अपना प्यारा भारत हो जाता है। फसल उत्पादन मिलियन टन में देखेंगे तो कुल अनाज में जो है चाइना नंबर वन है, भारत का स्थान तीसरा है। गेहूं उत्पादन मिलियन टन में आप देखेंगे चाइना नंबर वन है, दूसरे पर जो है वो भारत है। चावल जैसे कि आपने रैंक देखा उत्पादन, वही यहाँ पर स्थिति बताई गई है। इसके बाद दलहन का यदि आप देखेंगे तो दलहन के मामले में अपना प्यारा भारत जो है वो नंबर वन है।
तिलहन में तो तिलहन में देखेंगे तो मूंगफली में चाइना नंबर वन है, फिर उसके बाद ये जो भारत है वो दूसरा स्थान है भारत का, ठीक है। तो वही जो आप पढ़ के आ रहे हो यहाँ पर एरिया वाइज वही सभी उत्पादन के मामले में वही यहाँ पर दे रखा है, आप देख सकते हो, ठीक है। रेपसीड में आप देख रहे हो कनाडा नंबर वन रहा, चाइना दूसरे पर रहा, तीसरे पर वही स्थिति यहाँ पर देख सकते हैं। तो ये बातें दी गई हैं वाणिज्यिक फसलों में, गन्ना ब्राज़ील वन रहा, दूसरे पर भारत, तो ये आप देख सकते हो। अब जैसे कि वहाँ पर कॉफ़ी हरी का जो है आपने देखा ब्राज़ील रहा, भारत की रैंक नहीं मिली थी, यहाँ पर देख सकते हो आठवीं रैंक है, ठीक है। जूट में भारत जो है नंबर वन है। तंबाकू पत्तियों के मामले में चाइना नंबर वन है, लेकिन जो है भारत भी तीसरे नंबर पर है तंबाकू पत्ती वाले में। फल एवं सब्जियों में आप देखेंगे मिलियन टन में तो सब्जी जो प्राथमिक है इसमें चाइना नंबर वन, चाइना सभी में नंबर वन बना हुआ है फल और सब्जियों में, ठीक है। और सब्जियां, फल, आलू, प्याज दूसरा जो है भारत का स्थान बना हुआ है। पशुधन में आप देखेंगे तो कैटल, कैटल के मामले में ब्राज़ील नंबर वन है, दूसरे पर भारत है। भैंस के मामले में भारत जो है, भा से भारत, भा से भैंस नंबर वन है, ठीक है। इसके बाद ऊँट में जो है, ऊँट में सत्रहवें नंबर पर भारत का स्थान है। चाड जो कंट्री है यह नंबर वन है ऊँट के मामले में। तो पशुधन में ऊँट में जो है वो चाड है, तो भैंसिया में जो है नंबर वन भारत है और कैटल में जो ब्राज़ील बना हुआ है दूसरे पर भारत है। भेड़ के मामले में चाइना नंबर वन है, तीसरे पर भारत है। बकरी में चाइना नंबर वन है, दूसरे पर भारत है। चिकन में देखोगे तो चाइना नंबर वन है, ठीक है, और छठे नंबर पर भारत है। पशु उत्पाद के मामले में देखेंगे तो पशु उत्पाद में नंबर वन भारत है। अंडे, तो अंडे के उत्पाद में यहाँ जो प्राथमिक अंडे उत्पाद जो पशु हैं तीसरा नंबर है, चाइना जो है वो पहले पर है। मांस में देखेंगे तो छठे नंबर पर चाइना जो है वो, जैसे चिकन में है वैसे कुल मांस में भी चीन और भारत की रैंक है छः और छः, चिकन में भी कुल मांस में भी। तो खासकर आप यहाँ पर देख सकते हो। बाकी ये जो तथ्य है आपके लिए इधर वाला है ना, कौन से उत्पादन में कौन सा नंबर वन है, भारत की रैंकिंग क्या है, इंपॉर्टेंट। बढ़ते हैं अगले पेज की ओर। अगला है आपको फसलों के न्यूनतम समर्थन मूल्य फसल वर्ष प्रति रुपया कुंटल दे रखा है। तो किसान आंदोलन रहा, एमएसपी काफ़ी चर्चा में रहा, तो आप यहाँ पर देख सकते हो, ठीक है। धान का आप देख सकते हो पिछले के मुकाबले जो बढ़ाया गया बहत्तर रुपये बढ़ा दिया गया, उन्नीस सौ चालीस है धान ग्रेड ए का, उन्नीस सौ साठ है, तो दोनों में बीस रुपया का अंतर है, ठीक है। तो ये धान सामान्य का पूछा जाता है एमएसपी तो उन्नीस सौ चालीस है, उसके बाद ग्रेड ए का पूछा जाता है तो उन्नीस सौ साठ बताना है।
ठीक है, तो धान का याद रख लो, इंपॉर्टेंट है धान वाला ज़रूर। ज्वार शंकर है, माल डंडी है, बाजरा है, मक्का है, रागी है, अरहर तूर है। तो अरहर का देख सकते हो, बाजरा और मक्का का देख सकते हो। बाजरा का बाईस सौ पचास रुपया है एमएसपी, मक्का का अठारह सौ सत्रह है, अरहर तूर का तिरसठ सौ रुपये है। ये पिछला है, वही यहाँ पर बताया गया जो बढ़ोतरी है। तो कम से कम आप एमएसपी याद रखो, बढ़ोतरी न याद रखो, इतना बहुत है। मूंग, ठीक है, तो मूंग का बहत्तर पचहत्तर है। उड़द का देख सकते हो तिरसठ सौ है। तो उड़द और अरहर तूर आप देख सकते हो सेम ही है, ठीक है। कपास का सत्तावन छब्बीस है, कपास लांग स्टीपल वाले हैं। मूंगफली का देख सकते हो, सूरजमुखी का बीज है, तिल, नाइजर सीड, सोयाबीन पीला। तो कम से कम आप यहाँ पर धान का ज़रूर याद रख लो। इसके बाद मक्का और मक्का हो गया, बाजरा है, अरहर तूर है, ठीक है, तो इनको ज़रूर याद रखिएगा। आगे बढ़ते हैं। खरीफ के बाद खरीफ में धान का ज़रूर याद रखो। अब आता है रबी का। तो रबी में भैया गेहूं को याद रख लो, एमएसपी दो हज़ार पंद्रह रुपया है एमएसपी गेहूं का। इसके बाद चना का जो है, जौ का जो बताया जा रहा है सोलह सौ पैंतीस रुपये है, चना का बावन सौ तीस रुपये है, मसूर लेंटिल वाला पचपन सौ है, रेप सीड सरसों पच पचास सौ पचास रुपये है, कुसुम का तो कुछ नहीं याद कर पा रहे हो, कम से कम धान गेहूं का ज़रूर याद रखो। गेहूं का कितना है, बी दो हज़ार पंद्रह है। और जो आपने धान का देखा खरीफ वाले में धान का उन्नीस सौ चालीस रुपया रहा आपका सामान्य का, और ग्रेड में बीस रुपये ऐड कर देना, उन्नीस सौ साठ रुपये है एमएसपी ग्रेड ए धान का उन्नीस सौ सामान्य धान उन्नीस सौ चालीस। गेहूं का कितना भाई, गेहूं का जो है दो हज़ार पंद्रह रुपया है एमएसपी। इसके बाद अनाज और दालों की निवल उपलब्ध मात्रता बताई जा रही है, ठीक है। तो उन्नीस सौ इक्यावन में कितना हुआ करती थी आप देख सकते हो, एक सौ बाईस किलोग्राम प्रतिवर्ष जो है वो प्रति व्यक्ति रहता था अनाज का, प्रति व्यक्ति प्रतिदिन जो ग्राम अनाज है यहाँ पर देख सकते हैं आप। तो यह किलोग्राम वर्ष का है, पूरे वर्ष का ये ग्राम है, अनाज में दे रखे हैं पर डे का तीन सौ चौंतीस ग्राम है। तो कम से कम आप बीस इक्कीस का याद रखो, एनफ है। तो बीस इक्कीस का आप यहाँ पर देख सकते हो, लेटेस्ट डाटा यही है। तो अनाज का आप देख सकते हो, अनाज प्रति व्यक्ति प्रति व्यक्ति किलोग्राम, तो प्रति व्यक्ति जो है प्रति व्यक्ति पर वर्ष यानी पर ईयर जो है वो एक सौ अड़सठ दशमलव नौ किलोग्राम है पर वर्ष, पर ईयर का, ठीक है। इसके बाद है अगला आपका चार सौ बासठ, ये प्रति व्यक्ति प्रतिदिन ग्राम का है, यहाँ पर अनाज दे रखा है चार सौ बासठ। तो ज़्यादा नहीं याद करो, कम से कम लेटेस्ट वाला याद रखो। आगे देखो अपना, अनाज के बाद दालों के मामले में सोलह दशमलव चार किलोग्राम पर ईयर जो है ये बताया जा रहा है। उसके प्रति व्यक्ति प्रतिदिन जो ग्राम है वो 45 ग्राम दाल का जो है। इसके बाद रबी रबी फसलों का जो न्यूनतम समर्थन मूल्य है तो आठ सितंबर 2021 को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की अध्यक्षता में संपन्न आर्थिक मामलों की मंत्रिमंडलीय समिति ने रबी विपणन सीजन 22-23 के लिए रबी फसलों के न्यूनतम समर्थन मूल्य में वृद्धि को मंजूरी दी है। रबी फसलों के न्यूनतम समर्थन मूल्य में सबसे ज़्यादा जो वृद्धि है वह मसूर एवं रेपसीड सरसों, जो कि प्रत्येक चार सौ रुपये प्रति क्विंटल किया गया है। तो सबसे अधिक रबी फसलों में देखेंगे वृद्धि वो चार सौ रुपये प्रति क्विंटल की वृद्धि दर्ज कराई गई है। इसके बाद चने का नंबर है, कुसुम, फिर फूल है, ये सब दिए गए हैं। तो कम से कम जो सबसे ज़्यादा वृद्धि है इनको याद रखो किसकी सबसे ज़्यादा वृद्धि की गई है, रेप सीड और सरसों की। तो रेप सीड सरसों के जो अभी आप एमएसपी पढ़ के आ रहे हो, यहाँ पर सबसे ज़्यादा वृद्धि यहाँ पर आप देख सकते हो। एक मिनट, एक्सक्यूज मी, ठीक है, रेप सीड चार सौ रुपया वृद्धि है। वैसे मसूर में भी वृद्धि चार सौ की है। तो यहाँ पर रेप सीड सरसों के मामले में आप देख सकते हो एमएसपी इसका ज़रूर याद रख लो, ठीक है, क्योंकि ज़्यादा सबसे बढ़ाया गया बात आया जा रहा है। चलो इसके बाद बात आती है अब अगला जो तथ्य है वो है वर्ष 2020-21 के लिए प्रमुख फसलों के उत्पादन का द्वितीय अग्रिम अनुमान है। कृषि एवं सहकारिता एवं किसान कल्याण विभाग द्वारा 2021-22 के लिए मुख्य फसलों के उत्पादन का द्वितीय अग्रिम अनुमान 16 फरवरी 2022 को जारी किया गया है। इस अनुमान के अनुसार 21-22 के दौरान मुख्य फसलों के अनुमानित उत्पादन का ब्यौरा आप देख सकते हैं, तो इनको जरूर याद रखो, इंपॉर्टेंट फैक्ट है, याद रखो। खाद्यान्न का जो उत्पादन मिलियन टन बताया जा रहा है वो तीन सौ सोलह दशमलव जीरो छः मिलियन टन। चावल के मामले में एक सौ सत्ताईस दशमलव तिरानवे मिलियन टन, गेहूं का एक सौ ग्यारह दशमलव बत्तीस मिलियन टन, पौष्टिक मोटे अनाजों का उनचास दशमलव छियासी मिलियन टन, मक्का का बत्तीस दशमलव बयालीस टन है, दलहन का वन छब्बीस दशमलव छियानबे है, चना का तेरह दशमलव बारह है, तूर का चार मिलियन टन है। इसके बाद तिलहन का सैंतीस दशमलव पंद्रह है, सोयाबीन का तेरह दशमलव बारह है, मूंगफली का नौ दशमलव छियासी है, रेपसीड सरसों के ग्यारह दशमलव छियासी मिलियन टन है। कपास का चौंतीस दशमलव जीरो छः है, जूट एवं मेस्ता का नौ दशमलव सत्तावन मिलियन टन है, गन्ना का आप देख सकते हो चार सौ चौदह दशमलव जीरो चार मिलियन टन है। तो ये खाद्यान्न उत्पादन है, कम से कम कुछ नहीं याद कर पा रहे हो आप तो मुख्य फसलों में कम से कम आप खाद्यान्न ही याद रख लो, गेहूं चावल याद रख लो, ठीक है। तो खासकर आपसे जो पूछा जाएगा वो कुल खाद्यान्न पूछ लिया जाएगा, मेरे हिसाब से इसको ज़रूर याद रखो। तीन सौ सोलह दशमलव जीरो छः मिलियन टन का जो है रिकॉर्ड उत्पादन का ब्यौरा दिया गया है। और वर्ष दो हज़ार बाईस इक्कीस बाईस के लिए द्वितीय अग्रिम अनुमान के अनुसार देश में कुल खाद्यान्न जो उत्पादन है वो तीन सौ सोलह दशमलव जीरो छः मिलियन टन। ठीक है दोस्तों, तो आप यही याद रखो, यही तीन सौ सोलह दशमलव जीरो छः मिलियन टन कम से कम कुल खाद्यान्न यही याद रख लो, एनएफ है जो आपने यहाँ पर देखा।
अगला जो फैक्ट है वो विभिन्न फसलों के अंतर्गत क्षेत्र एवं सिंचित क्षेत्र की बात की जा रही है, under area irrigation by crops. तो लेटेस्ट जो डाटा है यहाँ पर वो सत्रह अट्ठारह ही है, तो कम से कम इसी याद रखो आप सत्रह अट्ठारह को ही, ठीक है। तो इस कॉलम को आप देख लो यहाँ पर, और ख़ासकर आपको जो याद रखना है है ना, गेहूं का देख लो, चावल का देख लो, मोटे अनाज का देख लो, कुल खाद्यान्न को ज़रूर देखो आप, ठीक है। गन्ना, तो यहाँ पर आप चावल के देख देखेंगे तो तिरास तिरालीस दशमलव सतहत्तर परसेंट है सिंचित क्षेत्र, एक्सक्यूज में ये तो एरिया हो गया आपका, ये है आपका, ठीक है, बीस दो हज़ार तेरह चौदह लिया गया, ये एरिया है, आपको इसको याद रखना है। तो उनसठ दशमलव साठ जो है चावल का है। इसके बाद गेहूं का आप तिरानवे दशमलव चौंसठ सिंचित क्षेत्र है। कुल खाद्यान्न इक्यावन दशमलव है। तो कम से कम इस कॉलम को याद रखो, बाकी ये तथ्य इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, इन्हीं में से देख लीजिएगा। बस आगे बढ़ते हैं। बाकी यहाँ पर आप देख सकते हैं गेहूं चावल की बात की गई है, कुल खाद्यान्न को याद रखो, एनएफ है दोस्तों। बाकी यहाँ इतना डाटा आप याद नहीं कर पाओगे, बाकी याद करना है तो पीडीएफ से आप ही देख लीजिएगा। बाकी ये सब इतना पूछेंगे नहीं, जो पूछा जाता है ऑलरेडी मैंने वहाँ पर कवर करा दिया है। कुल खाद्यान्न उत्पादन जो अनुमानित उसी को याद रखिएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। यहाँ पर जो है वो समराइज बे में इन्होंने दे रखा है, ठीक है। तो जो अनुमान है आपको यहाँ पर देख लेना है, मिलियन टन एक सौ सत्ताईस दशमलव तिरानबे मिलियन टन जो है गेहूं का है, यानी चावल का है, गेहूं का एक सौ ग्यारह है, ठीक है। इसके बाद मोटे अनाज का यहाँ पर देख लीजिएगा। इसके बाद आपको जो कुल खाद्यान्न है इनको ज़रूर याद रखना है, ठीक है। तीन सौ सोलह दशमलव जीरो छः मिलियन टन ये अनुमानित है, जो ऑलरेडी आप पढ़ के आ रहे हो, यहाँ पर समराइज भी में दे रखा है। अगला है आपका फसलों के बुआई क्षेत्र दे रख, तो फसलों का जो कुल बुआई क्षेत्र है वो कुल देखेंगे तो छः सौ इक्यानवे दशमलव एट छः लाख हेक्टेयर है कुल। कुल में सबसे ज़्यादा यदि आप देखेंगे तो सबसे ज़्यादा बुआई क्षेत्र जो कवर करता है वो तिलहन है, एक सौ चौवन दशमलव पंचानबे है। इसके बाद रबी फसलों में आप देखेंगे तो रबी फसलों में चावल को देख लीजिएगा। इसके बाद रबी में गेहूं को यदि आप देखेंगे तो दो सौ सत्तानबे दशमलव थ्री नाइन है, जो कि सबसे ज़्यादा है रबी फसलों की बुआई के क्षेत्र में। और कुल जो रबी फसलों का बुआई क्षेत्र है वो पाँच सौ तिहत्तर दशमलव जीरो पॉइंट टू थ्री है, पाँच सौ तिहत्तर दशमलव पॉइंट टू थ्री लाख हेक्टेयर, ठीक है। तो इनको ही याद रखो, बाकी आपको ज़्यादा घोषणा नहीं है, इतना दिमाग में घुसेगा ही नहीं। तो दोस्तों ये महत्वपूर्ण उत्पादन रहे भारत एवं विश्व से संबंधित, जिन जिन तथ्यों को बताया गया इनको जरूर ध्यान दीजिएगा। बाकी पीडीएफ टेलीग्राम पर मिल जाएगी, वहाँ ज्वाइन कर लीजिए। टेलीग्राम ज्वाइन नहीं किए हैं, चैनल पर नए हैं दोस्तों, चैनल को जरूर आप सब्सक्राइब कीजिए, क्योंकि आपकी सब्सक्रिप्शन ही हमारी ताकत है।